हेलो एवरीवन, आज है 12 नवंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं रेलवे सेक्टर से जुड़ी हुई दो दमदार कंपनियों के बारे में जिसने पिछले कुछ दिनों में आग पकड़ के रखी है। पहला है इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन और दूसरा है Rail Vikas Nigam. और इसके बारे में बात करना बनता भी है क्योंकि इनके हाल फिलहाल में क्वार्टर टू के रिजल्ट सामने आए हैं, तो उसके बारे में भी हम साथ में यहाँ पर चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शुरुआत करते हैं हम इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन से। चौबीस रुपए का शेयर है, एक महीने में देखो तो बेहतरीन तेजी है, चौदह प्रतिशत तक ये भाग चुका है। इक्कीस रुपए के आसपास था, जो तेजी पकड़ी है शानदार है। पच्चीस रुपए तक गया था, थोड़ा सा करेक्शन इसने जरूर दिखाया है और नतीजे भी इनके एक्सपेक्टेड थे उतने ही आए हैं। ऐसा नहीं है कि कोई बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इनके नतीजे आए हो, कोई अनएक्सपेक्टेड, ऐसा नहीं है। एक्सपेक्टेड था कि इतना प्रॉफिट कमाएंगे। यहाँ पर एक साल में अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली एक साल में कोई बहुत बड़ा ग्रोथ नहीं है, लेकिन मैंने पहले भी कहा था कि अगर ये शेयर आपको बीस इक्कीस के आसपास नजर आता है खरीद लो इसको, लेकिन जैसे ही पच्चीस रुपए के ऊपर निकलेगा वहां से आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल जाएगी, क्योंकि ये पहले भी हो चुका है। पहले भी अगर आप देखो तो पच्चीस रुपए के आसपास जब भी गया है एक प्रॉफिट बुकिंग आई है, नीचे की तरफ से ये शेयर गया है और हो सकता है कि आगे भी ये चीज आपको देखने को मिले। इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन बत्तीस हजार करोड़ से भी ज्यादा का इसका मार्केट कैप है, लार्ज कैप शेयर है। वॉल्यूम इनके अच्छे खासे हैं, एक लाख अट्ठासी हजार करोड़, एक, एक करोड़ अट्ठासी हजार लाख से के आसपास के वॉल्यूम्स नजर आए हैं। और नतीजे देखें तो अच्छे रिजल्ट्स हैं, उसके बारे में हम यहाँ पर बातचीत भी करें तो प्रॉफिट में ए, इनका चौदह प्रतिशत का जंप है, एक हजार सात सौ चौदह करोड़ का इन्होंने मुनाफा कमाया है, जो कि अच्छा प्रॉफिट मैं कहूंगा इसको। और इतना ही नहीं, इनके जो रेवेन्यू है उसमें भी काफी अच्छी तेजी है, चौबीस परसेंट के आसपास की। पांच हजार आठ सौ दस करोड़ का इनका रेवेन्यू रहा है, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में चार हजार छह सौ नब्बे करोड़ का हुआ करता था। तो कंपनी के प्रॉफिट अच्छी तरीके से इंक्रीज हुए हैं, कंपनी के रेवेन्यू अच्छी तरीके से इंक्रीज हुए हैं और ये वाकई में अच्छी बात है। इसके अलावा इंडियन सेक्टर की अगर हम बात करने जाए तो यहाँ पर डेफिनेटली मैं मानता हूं कि आने वाले दौर में अच्छी चीज़ हो सकती है, लेकिन साथ ही साथ अगर आप एक नज़र करें तो कंपनी ने डिविडेंड भी अनाउंस किया है। आप देखिए dividend eight percent of face value, मतलब अस्सी पैसे का इसने डिविडेंड अनाउंस किया है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। मैंने पहले भी कहा था कि देखो यहाँ पर जो पैसा बनेगा वो डिविडेंड के थ्रू बनेगा। IRFC और RVNL दोनों में ही जो पैसा बनेगा वो डिविडेंड के थ्रू बनेगा और शेयर में जो तेजी आएगी वो आपका बोनस होगा। यहाँ पर IRFC के बारे में अगर हम नज़र करेंगे तो भैया कंपनी के बारे में देखें तो सिर्फ आठ परसेंट लोग ही है जो बेचने की बात कर रहे हैं। मैं बेचने की बात नहीं करूंगा, भले ही 25 पे चला जाए, 26 पे चला जाए, मैं कहूंगा रखे रहो अपने पोर्टफोलियो में, हर साल डिविडेंड खाते रहो। और एक वक्त ऐसा भी आएगा जब ये एक ब्रेकआउट की तरफ भी जाएगा, तो उस अपॉर्चुनिटी को हमें मिस नहीं करना है। यहां पर अगर आप डिविडेंड की मैं बात करूं तो जैसे कि 80 पैसे का डिविडेंड इन्होंने अनाउंस किया है, इससे पहले 63 पैसे का डिविडेंड पे कर चुके हैं। मतलब आप खुद सोचिए कि कोई कंपनी जो 20 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा हो लेकिन आपको 1.5 रुपए तक का डिविडेंड पे कर रहा हो साल भर का, तो अच्छा है, ये कोई खराब नहीं है, बेहतरीन है। और यही वजह है कि मैं हमेशा कहता हूं कि आपकी जो बाइंग प्राइस है वो कम होनी चाहिए ऐसी कंपनियों में जो आपको अच्छा खासा डिविडेंड हर साल पे करता है और जिसके डूबने के चांसेस ना के बराबर है। ऐसी कंपनियों में लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना चाहिए और उसमें से एक IRFC भी है। खरीदारी करने का सही मौका शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। 5.25 का पी है, सेक्टर पी इक्कीस बाईस का है और इसीलिए 100% एनालिस्ट भी कहते हैं कि खरीदारी करो। होल्डिंग के बारे में अगर हम देखेंगे, शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करें तो प्रमोटर के पास 86.36% की होल्डिंग है। प्रमोटर अपनी होल्डिंग को आने वाले दौर में 75% पर लेकर आएंगे क्योंकि, क्योंकि यही सेबी का रूल है और सरकार है यहाँ पर प्रमोटर के तौर पर। 2.17% म्यूचुअल फंड के पास है, 1.22% डोमेस्टिक के पास है, 1.05% एफआईएस के पास है। रिटेल और अदर की मिलाकर 9.19% की होल्डिंग है, जिसमें से रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 6.57% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। तो नतीजे जो आए हैं वो अच्छे हैं, शानदार हैं, लेकिन ये नहीं समझना चाहिए कि ये यहाँ से 2 गुना हो जाएगा, 3 गुना हो जाएगा, क्योंकि ऐसा नहीं होने वाला है। ऐसा बहुत ही रेयर केस में होगा और बड़े लंबे अरसे बाद होगा ये। तो अभी के लिए यही कहूँगा, खरीदारी करी है, बने रहिए। लेकिन जहाँ तक बात है यहाँ पर फ्रेश बाइंग की, अगर ये गिरेगा खरीदारी के मौके बनेंगे और उस मौके को आपको गंवाना कभी भी कभी भी कभी भी नहीं चाहिए। एक और कंपनी है जिसके बारे में हमने कहा कि रेल विकास निगम 50 रुपए के आसपास ये भी ट्रेड कर रहा है। एक अच्छी रफ्तार इसने भी पकड़ी है और ये फट चुका है ऑलमोस्ट। एक महीने में 40% तक दौड़ चुका है, 35 रुपए से काफ़ी बड़ी तेज़ी पकड़ी है, काफ़ी बड़ी तेज़ी कह सकते हो। और एक साल की अगर हम बात करें तो 37% का ग्रोथ है, अपने हाइस पे बैठा है, ऑल टाइम हाइस कह लो आप इसको, वहां पर बैठा हुआ है ये शेयर। इससे पहले भी ऐसी तेजी देखने को मिली है हमें। देखो एक बड़ी रफ्तार आई थी यहाँ पर, वापस कंसोलिडेशन वाला लंबा टाइम आया, वापस एक बड़ी रफ्तार आई, वापस ये कंसोलिडेट किया, अब बड़ी यहाँ पर रफ्तार आई, अब कंसोलिडेट करेगा ये, करेगा ये यहाँ पर कंसोलिडेट, आप देख लीजिएगा।
और खरीदारी के मौके हमेशा होते हैं जब ये कंसोलिडेट कर रहा हो, जब ये सस्ता मिल रहा हो। और यही वजह है कि मैं हर बार कहता हूँ कि ऐसी कंपनियों में निवेश करना चाहिए। अगर आप मेरे प्रीवियस वीडियो को उठा के देख लो, मैंने हर बार खरीदारी की बात करी है यहाँ पर, जब यह आपको 20 रुपये पर, पर मिल रहा था, जब 22 पे मिल रहा था, 30 पे मिल रहा था, कई सारे वीडियोस मैंने बनाए थे और कहा था खरीद के भूल जाओ इसे। Rail Vikas Nigam के बारे में अगर हम बात करें तो कई बड़े ऑर्डर्स भी इनको मिले हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि company was declared successful bidder in Maldives for development of UTF harbour project जो है उसके, इसका एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट इनको मिला है, मालदीव्स का प्रोजेक्ट इनको मिला है और जो प्रोजेक्ट की वो कॉस्ट है वो है 1545 करोड़ की कॉस्ट है। तो बहुत अच्छी बात है। कंपनी के रिजल्ट्स भी देखें तो अच्छे आए थे, 380 करोड़ का इनको मुनाफा हुआ था, जो कि देखा जाए तो बहुत अच्छा है। तकरीबन 36% का जंप आया है इनके प्रॉफिट्स में। इनका रेवेन्यू भी जो रहा है वो भी अच्छा रहा है, 5000 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू रहा है और उसमें भी देखें तो 21 से 22% का जंप हमें देखने को मिला है। तो नतीजे दोनों के अच्छे आए हैं, चाहे RVNL के हो या फिर IRFC के हो। मिड कैप शेयर है ये और 10,000 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम देखा जाए तो भैया बहुत ज़्यादा वॉल्यूम है, तकरीबन 3 करोड़ पिचानवे लाख के आसपास के वॉल्यूम नजर आए। बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं और डेफिनेटली रेवेन्यू में बहुत बड़ी तेज़ी है, प्रॉफिट में बहुत बड़ी तेज़ी है। प्रमोटर के पास 78.20% की होल्डिंग है। प्रमोटर सरकार है यहाँ पर और सरकार अपनी हिस्सेदारी को और कम करेंगे आने वाले दिनों में और अपनी होल्डिंग को 75% पर लेकर आएंगे। 1.76 F Is, 0.12 mutual fund, 7.31 insurance company के पास देखने को मिल रहा है। प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है, ये भी बहुत अच्छी बात है। Rail Vikas Nigam के बारे में अगर हम देखें तो सिर्फ 14% लोग ही हैं according to money control user जो बेचने की बात कर रहे हैं, वरना 86% लोग कह रहे हैं कि खरीदारी करो। कंपनी को लेकर अगर आप देखेंगे तो रेवेन्यू में बहुत बड़ी तेजी है, 19,400 करोड़ तक के रेवेन्यू यहाँ पर आए हैं फाइनेंशियल ईयर 2022 में और अभी ये रेवेन्यू 2023 में आपको कम से कम, कम से कम 20 से 22,000 करोड़ के देखने को मिल सकते हैं। प्रॉफिट भी अगर हम देखें तो काफ़ी बड़ी रफ्तार प्रॉफिट ने पकड़ी है, 470 करोड़ से 1080 करोड़ पर पहुंच चुका है और अभी इसी क्वार्टर में 380 करोड़ का इनका प्रॉफिट हुआ है, जो कि बहुत ही बेहतरीन प्रॉफिट है। अगर यही रफ्तार से आगे बढ़ेंगे तो डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि काफ़ी अच्छी तरह से ये कंपनी ग्रो कर सकती है। Rail Vikas Nigam डेफिनेटली इस बड़ी रफ्तार के बावजूद भी इसका पी रेशो 8.66 का है, जो सेक्टर पी 21-22 के मुकाबले काफ़ी अच्छा है। और यही वजह है कि 100% एनालिस्ट यहाँ पर कह रहे हैं कि खरीदारी करो और खरीदारी करने का सही मौका भी है। ये अच्छा डिविडेंड भी पे कर रहा है और बैंक और लॉन्ग टर्म में बैंक एफडी से भी अच्छा पैसा बनाया है। करंट प्राइस भी इसकी कम है यहाँ पर।
शेयर होल्डिंग के बारे में हम देखें, अच्छी खासी क्वांटिटी प्रमोटर के पास भी है, बड़े फंड हाउसेज के पास भी है। रिटेल्स और अदर्स की मिलाकर 12.61% की होल्डिंग है, उसमें से रिटेल इन्वेस्टर के पास 9.08% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। ओवरऑल Rail Vikas Nigam को लेकर मैं कहूंगा कंपनी बेहतरीन है, शानदार है, लेकिन हाँ, हर बड़ी रफ्तार के बाद इसने भी थोड़े बहुत झटके खाए हैं, लंबा कंसोलिडेट किया है। तो यहाँ से अगर थोड़ा बहुत ये टूटेगा, कंसोलिडेट करेगा, नीचे की तरफ जाएगा तो खरीदारी के मौके बनेंगे। पैंतालीस रुपए के आसपास अगर ये नजर आता है, खरीदारी के मौके यहाँ पर भी देखने को मिल सकते हैं। बेचना मत इसको, लॉन्ग टर्म के लिए रखे रहो। अच्छा डिविडेंड पेइंग शेयर है, शॉर्ट टर्म में भी अच्छा डिविडेंड, मतलब शॉर्ट टर्म के लिए भी, लॉन्ग टर्म के लिए भी। अगर मैं डिविडेंड की ही बात करूं यहाँ पर तो दो बार इसने भी पे किया है और काफ़ी अच्छा डिविडेंड पे किया है। तो यही कहूँगा, खरीदारी करिए, दोनों ही कंपनियों में बने रहिए। बड़े मुनाफे दोनों कंपनियों ने कमाए हैं, बड़े डिविडेंड भी दोनों ने अनाउंस किए हैं, बड़े प्रोजेक्ट भी दोनों कंपनियां हैंडल कर रही है, सरकारी कंपनियां हैं दोनों। एक आने वाले दौर में तेजी भी आ सकती है, सरकार अपनी हिस्सेदारी को यहाँ पर कम भी करेंगे, तो वो भी देखना इंटरेस्टिंग होगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और आपके पोर्टफोलियो में Rail Vikas Nigam को आप लेना पसंद करोगे या इंडियन रेलवे फाइनेंस होल्डिंग को आप लेना पसंद करोगे, वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.